Hi everyone, non est factum जो कि एक लैटिन मैक्सिम है जिसका मतलब इट्स नॉट द डीड, ये डीड नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, आप बिना पढ़े एक डॉक्यूमेंट पर साइन कर देते हो जिसमें कुछ ऐसी कंडीशंस लिखी हुई है जिसके लिए आप कभी एग्री नहीं करते, लेकिन जब एग्जीक्यूशन की बात आती है और जब आपको उन कंडीशंस का पता चलता है तब आप मना करते हो कि भाई इन कंडीशंस का मुझे नहीं पता था, और आप उस कॉन्ट्रैक्ट को आप एग्जीक्यूट नहीं करना चाहते, तो आपके पास क्या ऑप्शन बचता है? सेम एज अनदर एग्जाम्पल, ए को कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो ये बी से फाइव थाउजेंड रुपीज़ मांगता है, जिसके लिए बी प्रॉपर एग्रीमेंट बनाता है कि अगर तुम तीस सितंबर को ये पेमेंट करने में फेल हो जाते हो तो इस पर इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएगा। ए एक इलिटरेट पर्सन है तो बी इसको कन्विंस कर लेता है कि एग्रीमेंट में सिर्फ यही कंडीशन मेंशन है, जिस पर बिलीव करके ए इस एग्रीमेंट पर थंब इम्प्रेशन लगा देता है। लेकिन एक्चुअल में ये कंडीशन होती ही नहीं है। इसमें होता है कि ए की प्रॉपर्टी पर बी का पोजीशन हो जाएगा अगर ये तीस सितंबर को पेमेंट करने में फेल हो जाता है। अब ये सच में तीस सितंबर को पेमेंट करने में फेल हो गया, बी क्लेम करता है कि भाई अपनी प्रॉपर्टी का पोजीशन मुझे दो, तब ए डिनाई करता है कि भाई मैंने जो एग्री किया था वो तो इंटरेस्ट के लिए किया था, प्रॉपर्टी पोजीशन के लिए थोड़ी ना। तब बी ए के ऊपर केस फाइल करता है इस कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म कराने के लिए अंडर Indian Contract act या फिर स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट। तब इस केस में ए जो डिफेंडेंट बना हुआ है इसमें इसके पास क्या ऑप्शन अवेलेबल है?
Understand the legal concepts with extent of laws.
तो ऐसे केसेस में ए non est factum को क्लेम कर सकता है कि उसने जिस कॉन्ट्रैक्ट पे साइन किया वो बाय मिस्टेक किया है, क्योंकि उसके बारे में एक्चुअल में उसको नॉलेज थी ही नहीं। और अगर ये प्रूफ कर देता है तो इस कॉन्ट्रैक्ट का इफेक्ट क्या होगा, वॉइड एब इनिशियो। तो डिफेंडेंट ऐसे केसेस में डिफेंस ले सकता है कॉन्ट्रैक्ट केसेस में, ताकि इस कॉन्ट्रैक्ट की जो लाइबिलिटी बन रही थी, इस कॉन्ट्रैक्ट की जो लाइबिलिटी बन रही थी उससे बचा जा सके। क्योंकि अगर इसको परफॉर्म कराना होता और ये प्ली नहीं करता तो उसे एक्चुअल में प्रॉपर्टी का पोजीशन देना पड़ता, आपको उस कॉन्ट्रैक्ट को एनफोर्स कराना पड़ता, उसमें जो भी कंडीशन है उसको परफॉर्म करना पड़ता। तो इस इफेक्ट से बचने के लिए ये एक प्ली आप क्लेम कर सकते हो। तो इस प्ली को कौन-कौन क्लेम कर सकता है? एग्जीक्यूटर और सिग्नेटरी, जिस पर्सन के साइन हुआ है वो, या फिर उस कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट कराने की जिस पर्सन की लाइबिलिटी थी वो भी इस प्ली को ले सकता है अगर उसे भी कंडीशंस नहीं पता थी। तो यहाँ पर क्लेम किया जा सकता है कि ये डॉक्यूमेंट एक इनवैलिड है क्योंकि इन्होंने साइन बाय मिस्टेक किए है, क्योंकि एक्चुअली में जिस टाइम पे ये एग्जीक्यूट हुआ या फिर जिस टाइम पे साइन किया गया इसके कैरेक्टर के बारे में एग्जैक्टली नहीं पता था। अब ऐसे तो मान के चलो कि सच में ए और बी के बीच में इंटरेस्ट को ना लेके सच में प्रॉपर्टी का ही एग्रीमेंट हुआ था, तो ऐसे तो हर कोई अपनी लाइबिलिटी से बच सकता है। आपने जिस डॉक्यूमेंट पर साइन किए थे, अब उसमें जो कंडीशंस है, आप उससे बचने के लिए ये क्लेम कर सकते हैं कि भाई मैंने तो पढ़ा नहीं था। ऐसा तो हर कोई बच के निकल सकता है ना। तो ऐसे केसेस को अवॉइड करने के लिए 1971 के इस केसेस में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ रिक्वायरमेंट्स को मेंशन कर दिया कि डिफेंडेंट के ऊपर, डिफेंडेंट अगर ये प्ली क्लेम करता है तो डिफेंडेंट के ऊपर ही बर्डन ऑफ प्रूफ शिफ्ट हो जाएगा इन तीन रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए, स्टैब्लिश करने के लिए। सबसे पहला कि जो पर्सन क्लेम कर रहा है, चाहे वो एग्जीक्यूटर है या चाहे वो सिग्नेटरी है, तो जो क्लेम कर रहा है उसे ये प्रूफ करना पड़ेगा कि वो class of person, class of person means that कि उसकी कोई खुद की गलती नहीं थी, जो उसने टर्म्स कंडीशंस नहीं पढ़ी या टर्म्स कंडीशन वो नहीं पढ़ सका, ऐसी गलती होनी चाहिए जो उसके खुद के कंट्रोल में नहीं थी, वो अनेबल था उस चीज़ को करने में। जैसे कि किसी पर्सन को पढ़ना नहीं आता या फिर ब्लाइंडनेस है या फिर कोई ऐसी डिसेबिलिटी जिसके कारण उसको दूसरे लोगों पर रिलाई करना पड़े कि उसने जो कहा उसी के ऊपर उसने रिलाई करके साइन कर दिया। यानी कि अगर आपने खुद बिना पढ़े साइन कर दिया और आप पढ़ सकते थे, तो यहाँ पे आपका केस हुआ नेग्लिजेंसी के अंदर। तो नेग्लिजेंसी के केसेस में आप इस प्ली को क्लेम नहीं कर सकते हो। ये प्ली सिर्फ और सिर्फ उन्हीं केसेस में रेज की जा सकती है जहाँ पे वो पर्सन किसी ना किसी डिसेबिलिटी के कारण उस कॉन्ट्रैक्ट के कंटेंट से अवेयर नहीं था। तो जैसे किसी पर्सन ने ड्रंक कर रखी है और उस टाइम पर कोई भी साइन करा ले, तो उस पर्सन को थोड़ी ना पता था कंटेंट की क्या कंटेंट है इसके अंदर, तो उसने तो सिर्फ साइन कर दिया। और जब एनफोर्सेबिलिटी की बात आती है तो वो इस प्ली को क्लेम कर सकता है। तो इस मैक्सिम को सिर्फ वही पर्सन क्लेम कर सकता है जिसे एक्चुअल में नॉलेज नहीं थी कि उस पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा है, और साथ में जो नॉलेज नहीं थी वो उसकी नेग्लिजेंसी के कारण नहीं बल्कि उसकी किसी न किसी डिसेबिलिटी के कारण है। क्लियर हुआ? तो हम जैसे अगर बिन पढ़े साइन कर दे और वहाँ पे बाद में हम मना करें तो वो नेग्लिजेंसी का मैटर आएगा जिसमें ये अप्लाई नहीं आप कर पाओगे। सेकेंड, जो सिग्नेटरी है, जिस पर्सन ने साइन किया है, उसको ये प्रूफ करना पड़ेगा कि सच में जिस डॉक्यूमेंट पर उसने साइन किया उस डॉक्यूमेंट के कंटेंट के बारे में, नेचर के बारे में उसे नहीं पता था, उसमें मिस्टेक हुई है। एंड थर्ड, जिस डॉक्यूमेंट पे वो साइन करना चाहता था, जिस पर उसका इंटेंशन था साइन करने का और जिस पर साइन हुए हैं वो बिल्कुल एक दूसरे से डिफरेंट है। पीछे वाला एग्जाम्पल ही ए का इंटेंशन था इंटरेस्ट के लिए, पर वो डॉक्यूमेंट किसका था, प्रॉपर्टी के लिए। तो जिस डॉक्यूमेंट पर वो इसका इंटेंशन था साइन करने का वो बिल्कुल डिफरेंट है जिस पर एक्चुअली में साइन हुआ है। और यही तीन प्रिंसिपल्स को अभी रिसेंट केस में 2023 के इस केस में दोबारा से हेल्ड ऑन किया गया। तो non est factum जो कि डिफेंडेंट के लिए एज अ डिफेंस काम करेगा, जहाँ पर उसे नॉलेज ही नहीं थी और उसने साइन कर दिया। आई होप कि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया। Please like, share and subscribe the channel.